DELHI पुलिस JNU की छात्र इकाई और टीचर्स एसोसिएशन के प्रतिनिधियों को एचआरडी के अधिकारियों से मिलने ले गई। बता दें कि DELHI की जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में हिंसा और नागरिकता कानून के खिलाफ छात्र, शिक्षक और लेफ्ट समेत विपक्षी दलों के नेता ने मार्च निकाला। JNU के छात्र और शिक्षक गुरुवार दोपहर JNU से बसों में भरकर मंडी हाउस पहुंचे। सीपीएम महासचिव सीताराम येचुरी, वृंदा कारत, शरद यादव, डी राजा समेत दूसरे विपक्षी नेता छात्रों के प्रदर्शन में शामिल हुए। विश्वविद्यालय के कुलपति के इस्तीफे की मांग कर रहे छात्रों की मानव संसाधन विकास मंत्रालय तक मार्च निकालने की योजना है। आपको बता दें कि छात्रों के प्रदर्शन के मद्देनजर संसद मार्ग पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। मंडी हाउस में धारा 144 भी लगा दी गई है। मंडी हाउस पर प्रदर्शन के चलते लुटियंस जोन में ट्रैफिक बाधित है। मंडी हाउस से मानव संसाधन मंत्रालय तक जाने के लिए फिरोज शाह रोड लिया जाएगा, जिसके कारण कनॉट प्लेस तक जाने वाले लगभग सभी रास्ते बंद रहेंगे। मंडी हाउस में धारा 144 लागू कर दी गई है। रविवार को JNU में हुई हिंसा के बाद अब लेफ्ट से जुड़े छात्र संगठनों ने JNU वीसी एम जगदीशन कुमार को पद से हटाने की मांग की, तो वहीं पुलिस पर कथित गुंडों के साथ मिलकर JNU में हंगामा करवाने का आरोप लगाया। उनका कहना है कि JNU में छात्रों के रजिस्ट्रेशन को लेकर बवाल हुआ था, जो पिछले शुक्रवार से चल रहा है। पूरे कैंपस में पढ़ाई लिखाई बंद है और कैंपस लेफ्ट राइट में बंटकर रह गया है। इसी बीच गुरुवार को DELHI के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल JNU हिंसा पर घिरी DELHI पुलिस का बचाव करते नजर आए। उन्होंने कहा कि मैं DELHI पुलिस की गलती नहीं मानता, उन्हें तो ऊपर से आदेश आता है, कहा जाता है कि हिंसा होने दो, हमला करने हमलावरों को निकलने दो। अगर पुलिस को आदेश दिया जाएगा कि रेप नहीं होने चाहिए, अपराध रुकने चाहिए, तो ऐसा ही होगा। वे आदेश मानते हैं, वरना नौकरी चली जाएगी।
हमारी मुलाकात सेक्रेटरी एमएचआरडी से हुई, खरे साहब से, और उसमें जॉइंट सेक्रेटरी भी मौजूद थे और बातचीत लंबी चली। हमने अपनी समस्याएं बताई कि क्या-क्या है और जनूटा की जहां तक सवाल है, हमारी तो एक ही डिमांड थी कि इस वीसी को हटाया जाए, तब तक वहां पर शांति कायम नहीं हो सकती है। और यूनिवर्सिटी का अगर फर्दर डिस्ट्रक्शन बचाना है तो उनका वहां से हटना जरूरी है। कोई भी इम्पार्शियल इंक्वायरी उनके रहते हुए हो नहीं सकती।
JNU टीचर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष प्रोफेसर लब्याल और उनके साथी और JNU स्टूडेंट यूनियन में जो निर्वाचित आइशी घोष और उनके साथी आज आए थे और काफ़ी लंबी देर तक उन्होंने अपनी मांगों के संबंध में मुझसे विचार किया। हम लोगों का प्रयास है कि JNU जो कि देश का एक प्रीमियर संस्थान है, उसमें उस प्रीमियर संस्थान की अपनी प्रतिष्ठा।